गालिब को बैठा देख लेना तो लगता ही नहीं कि फिर ये कभी उठ पाएगा है कि इसका अपने शरीर पे पूरा कंट्रोल नहीं है अब ये वैसे भी थोड़ा रामबरो से ही चलता है इसका जबड़ा भी हमने तार से बांध रखा है पर फिर भी अब ये केले भी खाने लगा है और घास भी धीरे धीरे खा लेता है पहले से तो इसकी हालत में काफी सुधा रहे थे जब अभी शेख जिसको कांगड़ा से या लाए थे तो इसकी हालत काफी खराब थी एक अक्सिडेंट में इसके तीनों पैरों में चोट लग गई थी और समय से मदद ना मिलने कारण उस चोट में कीड़े पड़ गए थे और तो और इसका जबड़ा भी इसकदर तूट गया था कि यहां आके यह खापी नहीं पा रहा था और तीन दिन तक हमने इसको फ्लूइट्स पर ही रखा अब गालिब के आने के बाद दो चीजे हो यह एक अच्छी और एक बुरी क्योंकि इसके जबड़े का इलाज हम नहीं कर सकते थे तो हमने सरकारी इस्पताल से सरजरी की डेट लेने का प्रयास किया पर हमें डेट मिली नहीं इसी दोरान एक डॉक्टर साहब यहां पर हमारी टीम को ट्रेंड करने आए वे थे तो उनकी गाइडेंस है ना सिर्फ गालिब की सरजरी यहीं पर हो गई बल्कि आगे के लिए भी हमारी डीम को यह सरजरी करनी आ गई जो बात गालिब के किससे मेरे जहन में आई वो यह कि गालिब को देखके बिना उसकी मदद किये कितने लोग आगे बढ़ गए शायद उन्होंने सोचा भी कोई और भी दिश की मदद नहीं कर रहा लेकिन जब अभिशेख जी गालिब की मदद करने के लिए रूके तो और कि लोग मदद करने के लिए आगे-आगे तो यानि कि इनसानों में भी भेड चाले है कुद्रत ने इनसान को भी ऐसा बनाया कि वो उसी दिशा में जाएगा जहां पे आगे वाली भेड पर हां यह हमारे अपने हाथ में है कि हम अपने आपको कितना बुलंद करते हैं और हम आगे वाली भेड बनते हैं या पीछे वाली